करें के साथ तो पता है कैस जो किसी बिजनेस का बलड होता है अगर किसी बिजनेस को चलाना है तो कैस सबसे है लेकिन अगर यह नहीं है नहीं सकता है उसे चलने में बहुत होगी और फैसा इसको लिखता सबसे चोटा है लेकिन होता सबसे बड़ा है और सबसे इंपोर्टेंट है अगर operation नहीं हो तो आप कहीं भी इन्वेश्ट किये हो कितना भी पैसा लाए हुए हो क्या फ़र्थ पड़ता है जो में काम होता है किसी भी बिजनेस वह किस से चलता है ऑपरेटिंग से वह क जब चलता हम होता है जब और एपरेटिंग को पाओगे कैसी नहीं होता है किसी बिजनेस को कि अगर हम छोग के बारें बात करें तो हमीशा जान में रखना है यह दिनाए और कुछ नहीं आएगा अगर कोई नौन-Cash राइट राइप्स अचुका है एक सबसेंग्शका है पार्ट में डिवाइट के अब फाइनसिंग क्योंकि कोई भी बिजनेस लिए फाइनसिंग किया और देखा जाता है कैसे बहुत दर लाता है कैसे बनेंगा बोटने की समय चोटा सा चीज़ा बड़ बहुत सब्सक्षर करेंगा है cash flow statement कितने ततक्र हो basics में आगर operating का बात बात करें तो current assets and current liability क्योंकि क्यों होगा तो हम लोग करते हैं इंवेस्टिंग एक्टिविटी कहीं आपना पैसा दे तो आपके लिए लोग चोटे मार्केटेवल सेक्यूर्टि चोटे में भी इंवेस्ट करते हैं ज्यादा किसी को लोन देते हो लॉंग टर्म इंवेस्टम होता है सेम फाइनसिंग अगर आप पैसा किसी से लेते हो तो दो तरीके से पैसा आ सकता है किसे आएगा आपका अजिए आपको पैसा दे सकता है और कोई जगा नहीं यह आशा पैसा लाइस किसी भी बिजिस्ट का बाद करें तो यही दो चीज है जो आपको पैसा बनाता है तो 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 अब बताता है इसमें करेंट लाइविटी भी आता है अब चोटा मोटा पैसा भी लेते हैं तो वह इसमें आता है तो यह बीसिक है आपको कैसे लो समझने के लिए कि कौन कहां से आता अभी सबसे पहले ऑपरेटिंग नंबर वन फिर इंवेश्टिंग देखेंगे का इंड्रेश्ट का इंड्रेश्ट डिसिव बहुत रॉपरेटिंग में रिखेंगे का हैंगां कैसे क्या होगा। तो हम लोग स्टार्ट करते सबसे पहले पर इंकम इस्टेटमेंट क्योंकि यह जानना जो रड़ी है कि सेल्स कहां जाएगा बात कर लिए कि ज्याधा तर ऑपरेटिंग आइटम का मिलता है करेंट असे मिलेगा तो सबसे पहले हम देखते हैं इंकम स्टेटमेंट क्या क्या आता है सबसे तल आपका सेल्स आता है कि इस प्राइब इस प्लस मैनस नौन और इंग्स एंड और क्या आएगा आपका इंकम प्रॉम कांटिनिंग ऑपरेशन बिफोर टेक्स लेस्टेस सेंचीज आफ्टर टेक्स तो यहीं तब देखें इससे आभी बड़े जोरत नहीं तो जब ऑपरेटिंग का बात करें एक्टिविटी तो सबसे पहला चीज अगर इंकम शेटमेंट उठाके तो क्या है यहां पर सेल्स है ठीक है पहला आतार का सेल्स तो सेल्स अगर बात करें तो सेल्स कहां जाता है आप किसी को बेचोंगे बेचोंगे या तो सेम चीज कोग के साथ करते हैं क्या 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 है क्या मेरे सबसे दो जाना चलिए क्या आता है तो पर्टिश करते तो में पीसे पैसा ना दियों क्या आएंगा यहां पर दूसरा प्रइंट क्या जाएगा कि अब कि अब परफेस अपनस और क्या आइगा आपका विश्यलिंग एंप सब्सक्राइब और कहा जाएगा क्या आता है इन्वेंटरी हम लोग गुड्स को यूस करते हैं तो गुड्स के लिए क्या आता है अमेशा पूसक्त के लिए एक जिए रही आए रहा वह तो बदा सेल्स में आपका एर आता है और इसमें क्या आएगा आपका नाम को पहले बोले इंवेंटरी यह आपका क्या हो गया है करें आप फिर आते हैं सब्सक्राइब अब यह बताओ सब्सक्राइब सब्सक्राइब आपको आपको क्या है अगर आप नहीं कियो तो कि आपको इसको पे करना पड़ेगा तो कहां एकाउंस पेबल में आपका गया फिर आपको क्या है में एन्कम सब्सक्राइब और क्या हुआ है आपमें क्या है इंट्रेस्ट आपको यहीं हुद्ट एपके डिविडेंड रिसीव और किL姊ंग teaching and उन्हेंद और कि मैंट इन्ट्रेस्ट पेंट डिएस का इलिए सब किया हैंगे तीन एक्सपेंस में यहाँ छूट रहा है वो इडिविडेंड पीड यह कहा है इसको दिसक्स करेंगी यह त्वीदेंड लों कि अपटरली में और यह डिविदेंट क्यों नहीं आता है उसको हम लोग जाएंगे फाइनसिंग में तब तक के लिए इसको इतना रखते हैं यह तीनों आपका आए अहां पर नौन अपरेटिंग अब फिर क्या आपका टेक्स तो टेक्स क्या हो सकता है यह सकता है यह सारा चीज है जो आपका इसमें आता है अगर बुक्स के इस आपसे देखे तो आओ अगरेटिंग अपरेटिंग में आपको कॉक्स में क्या इंवेंटरी एंपी है और इसको आप बाता है कि सॉल्व कैसे करना इस समझ के इस सारे चीज आता है आप देखो क्या है अगर आप क्या होगा कई इस सब सारे चीज आप किसका है एकुक्तक्रांभ है यृटिश्सों फिस ऑफ करका हो का इन्वेस्टिक करएंगी इन्वेस्टिक फाइन्शिक खुष नहीं आए अत्याव अπό्टIs